तो प्रिय विद्यार्थियों, इस वीडियो लेक्चर में हम बारहवीं क्लास की जो किरण प्रकाश की फिजिक्स में किरण प्रकाश की Ray optics जो चल रही है उसकी डेफिनेशंस कराएँगे। कुछ कुछ डेफिनेशन पहले करा चुके हैं, चैप्टर चल रहा है रेगुलर वे में। तो आइए सुनते हैं अपवर्तन से संबंधित कुछ पर, परिभाषाएँ, प्रकाश के अपवर्तन से संबंधित कुछ घटनाएँ हैं। जैसे पहली घटना क्या है कि किसी आयताकार स्लैब में, आयताकार स्लैब क्या है, ये कोई आयताकार पट्टी है। इस आयताकार स्लैब में जो अपवर्तन होता है वो दो प्रकार से होता है। कैसे होता है? एक बार तो होता है वायु से कांच में और दूसरा होता है इस कांच से वायु में, वायु से कांच में और एक कांच से वायु में। तो ये जो किरण होगी, पहली तो ये आपतित किरण होगी और ये अपवर्तित किरण होगी। यहाँ से ये, ये अपवर्तित किरण है तो यहाँ ये आपतित किरण का काम करेगी किसके लिए? इस पृष्ठ के लिए। और ये, ये अपवर्तित किरण है, इसके लिए आपतित किरण का काम करेगी इस पृष्ठ के लिए। लेकिन ये अब अपवर्तित किरण है, ये क-, कैसी होगी? ये निर्गत किरण होगी जो इस पृष्ठ से बाहर निकल जाएगी। यहाँ ये आपतन कोण आई वन बनेगा, यहाँ अपवर्तन कोण आर वन बनेगा। यहाँ ये आपतन कोण बोले या इस पृष्ठ के सापेक्ष आपतन कोण ही होगा। एक्चुअल में यहाँ से जब ये इस ये जो अपवर्तित किरण है ये जो कोण बनाएगी इसे अपवर्तित किरण, सॉरी, अपवर्तन कोण ही कहेंगे इसे, या आपतन कोण भी कहेंगे। तो आई टू है और ये क्या है, ये निर्गत कोण भी कह सकते हैं क्योंकि ये निर्गत किरण है, और अपवर्तन कोण भी कह सकते हैं। तो ये are to है। तो आइए इसके बारे में चर्चा करते हैं क्या है। तो किसी आयताकार स्लैब में अपवर्तन वायु से कांच में तथा कांच से वायु में, अभी बताया था दो अंतरापृष्ठों से होता है, वायु से कांच में और कांच से वायु में होता है। यहाँ आसानी से देखा जा सकता है कि are to का जो मान है, ये are to का जो मान है इस I one के संगत है, अर्थात निर्गत किरण है, ये निर्गत किरण है आपतित किरण के समांतर हो जाती है, आपतित किरण के समांतर हो जाएगी क्योंकि ये आपतित किरण है। अगर देखेंगे एक्चुअल कंडीशन इसकी ऐसे हो जाएगी, लेकिन यहाँ से क्या हो रही है, अपवर्तित हो रही है, अपवर्तित हो रही है, तो ये अपने मार्ग से विचलित हो रही है थोड़ी, तो फिर यहाँ इससे टकराएगी, यहाँ से इससे टकराने के पश्चात जाना तो इसे ऐसे चाहिए था, ये थोड़ी इधर हट जाएगी, इस अवलंब से थोड़ी हट जाएगी, तो क्या हो जाएगी, इसके समांतर हो जाएगी, कौन सी वाली के, इस किरण के समांतर हो जाएगी। और इन दोनों के बीच में जो डिफरेंस आएगा ये क्या आएगा, पार्श्विक विस्थापन डी आएगा। तो निर्गत किरण आपतित किरण के समांतर होती है, आपतित किरण के सापेक्ष इस ये आपतित किरण, आपतित किरण के सापेक्ष निर्गत किरण में कोई विचलन नहीं होता है, परंतु इसमें आपतित किरण के सापेक्ष, आपतित किरण के सापेक्ष क्या होता है? पार्श्विक विस्थापन हो जाता है। पार्श्विक विस्थापन मतलब इसकी साइडों में कुछ परिवर्तन हो जाता है। जब इन पृष्ठों से जब ये टकराती हैं तो ये आपतित किरण है और ये निर्गत किरण हो जाएगी, या इसे अपवर्तित किरण भी कह सकते हैं। तो क्या हो जाता है इनमें? पार्श्विक विस्थापन डी हो जाता है। साथ ही कांच की स्लैब में प्रकाश पुंज का विक्षेपण भी नहीं होता है। विक्षेपण मतलब प्रकाश पुंज फैल नहीं पाता है, फैलता नहीं है, विक्षेपण बोले या परिक्षेपण। जब प्रकाश किरण किसी पारदर्शी समांतर पट से गुजरता है तब बिना विचलित हुए पार्श्विक रूप से विस्थापित होता है और छोटे आपतन कोणों के लिए पार्श्विक विस्थापन डी बराबर क्या होता है? आई इंटू टी कोष्टक one minus one upon mu. जहाँ डी क्या होता है? पार्श्विक विस्थापन, आई होता है आपतन कोण, टी होता है समांतर पट्ट की मोटाई, ये समांतर पट्ट है या समांतर कोई पट्टी है उसकी मोटाई, और म्यू माध्यम का अपवर्तनांक होता है। अब दूसरी कंडीशन क्या है? दूसरी कंडीशन ये है कि सघन में स्थित कोई बिंब को विरल माध्यम से देखने पर, सघन में स्थित बिंब को विरल माध्यम से देखने पर, जैसे कोई बाल्टी है, कोई बाल्टी में पानी भरा हुआ है, जब बाल्टी में जब पानी भरा हुआ है, पानी जो माध्यम हो जाएगा वो सघन माध्यम हो जाएगा, और बाहर से जब देखेंगे तो विरल माध्यम हो जाएगा, वायु की उपस्थिति से देखेंगे तो। सघन में स्थित बिंब को, बिंब मतलब वस्तु को जब विरल माध्यम से देखते हैं, अर्थात जल से भरे किसी तालाब या बर्तन का जो पैंदा है, बर्तन का पैंदा ऊपर उठा प्रतीत होता है, और अभिलंबवत दिशा के निकट से देखने पर, अभिलंबवत दिशा के निकट से देखने पर यह दर्शाया जा सकता है कि आभासीय गहराई, वास्त-, आभासीय गहराई को क्या नाम दिया? एच वन, और वास्तविक गहराई को नाम क्या दिया? एच टू, को माध्यम के अपवर्तनांक से विभाजित करने पर प्राप्त होती है। तो आभासीय गहराई का मतलब क्या होता है? जो हमें महसूस हो रही है कि इसकी गहराई कम है, जैसे बाल्टी में पानी भरा हुआ है, जब बाल्टी में पानी भरा हुआ है तो हम क्या देखते हैं, उसका पैंदा ऊपर उठा हुआ प्रतीत होता है, तो हमको क्या लगता है उसकी गहराई बहुत कम है, लेकिन वास्तविक गहराई उससे कुछ ज़्यादा होती है। तो आभासीय गहराई कैसे निकालेंगे? तो आभासीय गहराई बराबर हो जाएगा वास्तविक गहराई बट्टे माध्यम का अपवर्तनांक। तो आभासीय गहराई का नाम, आभासीय गहराई को क्या दिया है नाम? एच वन। वास्तविक गहराई को नाम क्या दिया? एच टू। माध्यम का अपवर्तनांक क्या हो जाएगा? म्यू। तो एच वन बराबर क्या हो जाएगा? एच टू अपॉन म्यू, जहाँ एच वन का मान एच टू से कम होता है। ये तो अभी बताया था आभासी गहराई का जो मान होता है वास्तविक गहराई से कम होता है, तो H one less than H two, जहाँ म्यू माध्यम का अपवर्तनांक है और म्यू बराबर क्या हो जाएगा? H two upon H one. समझ में आ गया होगा। अगले बढ़ते हैं अभिलंब विस्थापन। अभिलंब विस्थापन क्या होता है? बिंब, बिंब मतलब वस्तु, बिंब व प्रतिबिंब के मध्य की दूरी को अभिलंब विस्थापन कहते हैं। जैसे कोई वस्तु है और उसकी इमेज मतलब उसका जो प्रतिबिंब है कुछ दूरी पर बन रहा है, तो उन दोनों के बीच की जो दूरी होगी, वस्तु और उसके प्रतिबिंब के बीच की जो दूरी होगी, वही क्या कहलाएगा? अभिलंब विस्थापन कहलाता है। अभिलंब विस्थापन को डी से डिनोट करते हैं। अभिलंब विस्थापन डी बराबर क्या हो जाएगा? दोनों के बीच की दूरियों का अंतर। तो दोनों के बीच की दूरियों का अंतर क्या हो जाएगा? एच टू क्या है? प्रतिबिंब की दूरी, और एच वन क्या है? बिंब की दूरी। तो डी बराबर हो जाएगा H two minus H one. अब एच टू इनमें से जैसे ही मैं कॉमन लूँ, दोनों में से एच टू कॉमन लिया, जैसे ही दोनों में से एच टू कॉमन लें या एच टू का भाग दें, एच टू का गुणा और एच टू का भाग करेंगे तो क्या हो जाएगा? एच टू का तो यहाँ गुणा हो गया, और जैसे ही भाग लगेगा क्या हो जाएगा? तो कोष्टक एच टू बट्टे एच टू क्या हो जाएगा? एक माइनस एच वन बट्टे एच टू। तो डी बराबर क्या हो जाएगा? एच टू, ये हो जाएगा वन माइनस एच वन बट्टे एच टू का मान कितना है? म्यू का मान तो एच टू बट्टे एच वन है, और एच वन बट्टे बट्टे एच टू का मान निकालेंगे तो क्या हो जाएगा? वन अपॉन म्यू। तो डी बराबर हो जाएगा H two into one minus one upon mu mu. यदि एच टू क्या है? समांतर पट्ट की मोटाई हो। अब यहाँ दर्शाया भी गया है जैसे ये ये कांच है, ये कोई वस्तु है, ये वस्तु है, ये इसकी गहराई दिख रही है ओ डैश, कोई दर्शक पहली स्थिति में देख रहा है, ये दूसरी स्थिति में देख रहा है, तो ये इसकी आभासीय गहराई, ये आभासीय गहराई होगी, थोड़ी ऊपर दिखाई देगी। आभासीय गहराई को एच वन नाम दे दिया, और वास्तविक गहराई ये होगी, इसे क्या नाम दे दिया? एच टू दे दिया है। डायग्राम बना करके भी दर्शाया गया है। तो अभिलंब विस्थापन डी बराबर क्या हो जाएगा? T into one minus one upon mu. अब है तीसरा कंसेप्ट, प्रकाश का वायुमंडलीय अपवर्तन। प्रकाश का वायुमंडलीय अपवर्तन, उससे संबंधित कुछ परिभाषाएँ। पहली परिभाषा क्या है कि सूर्योदय, सूर्य का सूर्योदय से पूर्व व सूर्यास्त के पश्चात दिखाई देना। इसमें कहना कहा क्या गया है? इसमें ये कहा गया है कि सूर्य का सूर्योदय से पहले, मतलब जब सूर्य सुबह सुबह उगता है तो सूर्योदय से ठीक दो मिनट पहले दिखाई देने लग जाता है। वास्तव में वो सूर्योदय नहीं होता है, लेकिन अपने जो निश्चित सूर्योदय होता है उससे ठीक दो मिनट पहले दिखाई देता है। और जब सूर्य अस्त भी हो जाता है, वास्तविक सूर्यास्त हो जाता है, उसके ठीक दो मिनट बाद तक दिखाई देता है। वो किस कारण होता है? उसका जब ऑप्शन पूछा जाए कि सूर्योदय का सूर्यास्त, सूर्योदय सॉरी सूर्य का सूर्योदय से पूर्व और सूर्यास्त के कुछ मिनट बाद तक दिखाई देना क्या कारण है, तो उसका ऑप्शन हो जाएगा या उसका आंसर हो जाएगा प्रकाश का वायुमंडलीय अपवर्तन। तो यह यही परिभाषा है कि सूर्य का सूर्योदय होने से पूर्व व सूर्यास्त के पश्चात दिखाई देना। इसका रीजन क्या है, वो रीजन बताया गया है। प्रकाश के अपवर्तन के कारण ही, प्रकाश के अपवर्तन के कारण ही वास्तविक सूर्योदय से कुछ पहले दिखाई देने लगता है तथा वास्तविक सूर्यास्त के कुछ समय पश्चात तक दिखाई देता है। वास्तविक सूर्योदय से हमारा तात्पर्य यह है कि क्षितिज से सूर्य का ऊपर उठना, क्षितिज से सूर्य का ऊपर उठना। यहाँ क्षितिज के सापेक्ष, क्षितिज के सापेक्ष सूर्य की वास्तविक एवं आभासीय आभासी स्थितियाँ दर्शाई गई हैं, जिन्हें आवर्धित करके दर्शाया गया है। जैसे पृथ्वी है और ये वायुमंडल है। जब क्षितिज का मतलब क्या होता है? जहाँ पृथ्वी और सूर्य मिलते हुए प्रतीत होते हैं, वही क्षितिज होता है। तो निर्वात के सापेक्ष वायु का अपवर्तनांक क्या होता है? एक दशमलव ज़ीरो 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 दो नौ। अतः पृथ्वी की सतह के समीप हवा का घनत्व कैसा होता है? पृथ्वी की जो सतह होती है उसके समीप हवा का जो घनत्व होता है अधिक होता है। जब सूर्य वास्तविक स्थिति में होता है, जब सूर्य वास्तविक स्थिति में होता है तो प्रकाश की किरणें विरल माध्यम से सघन माध्यम में आती हैं, जिसके कारण ये किरणें अपने मार्ग से अवलंब की ओर झुक जाती हैं और सूर्य की दिशा में लगभग आधे डिग्री का आभासी विस्थापन होता है। सूर्य की दिशा में कितना होता है? आधे डिग्री का आभासी विस्थापन होता है और सूर्य आभासी स्थिति में दिखाई देता है। आभासी स्थिति में दिखाई देने का मतलब उससे पहले दिखाई देने लगता है कि हाँ सूर्योदय होने वाला है, लेकिन सूर्योदय उस टाइम पर नहीं हुआ होता है। आभासी स्थिति में दिखाई देता है। यही कारण है कि सूर्योदय से कुछ मिनट पहले व सूर्यास्त के कुछ मिनट पश्चात भी सूर्य दिखाई देता रहता है। यह समय लगभग कितने मिनट का होता है? दो मिनट का होता है। इस प्रकार वायुमंडलीय अपवर्तन के कारण दिन की जो लंबाई होती है, दिन की लंबाई में लगभग चार मिनट की वृद्धि हो जाती है। समझ में आ गया होगा? और नहीं समझ में आया हो तो वीडियो को बार बार पॉज करके देखा करें। आगे चलते हैं। तो सूर्योदय तथा सूर्यास्त के समय सूर्य का आभासी चपटापन, सूर्योदय या सूर्यास्त के समय सूर्य का आभासी चपटापन मतलब अंडाकार आकृति भी प्रकाश के वायुमंडलीय अपवर्तन के कारण ही होती है। अगला क्या है? तारों का टिमटिमाना। तारों का टिमटिमाना क्या है? वायुमंडलीय अपवर्तन के कारण ही तारे टिमटिमाते, लेकिन कभी कभार जब रीजन पूछ लेता है तो वो रीजन बता देते हैं, क्योंकि रात में जो तारे हैं टिमटिमाते हुए दिखाई देते हैं, इसका कारण क्या है? इसका कारण है कि जब प्रकाश किरणें वायुमंडल में संचरित होती हैं, यानी कि वायुमंडल में जब फैलती हैं प्रकाश की किरणें, तो वायु के विभिन्न परतों से होकर के गुजरने पड़, गुजरना पड़ता है, क्योंकि प्रकाश की किरणें जब वायुमंडल से होकर के गुजरती हैं, वायुमंडल में विभिन्न परतें हैं, धूल कण, बाष्प, जलवाष्प और अन्य गैसें हैं, तो उनसे होकर के जब गुजरता है प्रकाश किरण या प्रकाश किरणें जब गुजरती हैं।
प्रकाश किरणें जब गुजरती हैं तो उनके घनत्व में निरंतर परिवर्तन होता है। निरंतर जब परिवर्तन होता है, किसी का घनत्व ज़्यादा होता है, जैसे जलवाष्प का घनत्व कुछ है, धूल कणों का जल घनत्व सॉरी घनत्व कुछ है, तो घनत्व में निरंतर परिवर्तन के कारण नेत्र में प्रवेश करने वाला जो प्रवाह प्रकाश है, नेत्र नेत्र में जो प्रवेश करने वाली जो किरणें हैं, उनकी दिशा प्रतिक्षण तेजी से परिवर्तित होती रहती है, मतलब घटती बढ़ती रहती है। अतः तारे का बिंदु प्रतिबिंब नेत्र के रेटिना पर हिलता रहता है, यानी कि झिलमिलाता रहता है, जिससे तारे टिमटिमाते हुए प्रतीत होते हैं। दोबारा बोले, रात में जब तारे टिमटिमाते हुए दिखाई देते हैं तो इसका कारण केवल यही है कि जब प्रकाश किरणें वायुमंडल से होकर गुजरती हैं या वायुमंडल में संचरित होती हैं तो वायु के विभिन्न परतों से होकर के प्रकाश को गुजरना पड़ता है। विभिन्न परतें अभी बताई हैं, जलवाष्प, धूलकण और अन्य गैसें, उनसे होकर के गुजरना पड़ता है, जिनका घनत्व भिन्न भिन्न होता है। जब उनका घनत्व भिन्न भिन्न होता है तो जो आँखों में प्रवेश करने वाला जो प्रकाश है या प्रकाश की किरणें, तो उसकी दिशाएँ प्रतिक्षण कैसी होती हैं, परिवर्तित होती रहती हैं। जब परिवर्तित होती रहती हैं तो तारे का जो बिंदु प्रतिबिंब है नेत्र के रेटिना पर हिलता रहता है, जिससे तारे टिमटिमाते हुए प्रतीत होते हैं, जबकि ग्रह आकाश में टिमटिमाते हुए दिखाई नहीं देते। इसका कारण है कि रेटिना पर उनके प्रतिबिंब निश्चित आकार के होने के कारण उतार चढ़ाव उतार चढ़ाव के प्रभाव अनुभव नहीं होते और ग्रह स्वयं प्रकाशमान नहीं होते। तो आज के इस वीडियो में हम इतना ही पढ़ाएँगे। आगे रेगुलर वे में वीडियोज़ मिलती रहेंगी। बस बच्चों की कुछ की डिमांड ये रहती है कि रेगुलर वे में वीडियोज़ क्यों नहीं आ रही। रेगुलर वे में वीडियोज़ ना आने का केवल यही कारण है क्योंकि डेटे की डेटा की प्रॉब्लम आती है डालने में, क्योंकि नाइन्थ टेंथ एलेवेंथ ट्वेल्थ की मैथ की जब वीडियो डालते हैं तो वहाँ डेटा खर्च हो जाता है, तो डेटा की प्रॉब्लम की वजह से रेगुलरिटी नहीं बन पा रही है। कोशिश करूँगा कि रेगुलरिटी में ही वीडियो डालूँ, और समझ में नहीं आया हो तो कमेंट ज़रूर किया करें। धन्यवाद।